क्या हुआ लगता है नाव की नीचे कोई भारी चीज चक्राई है मैं जिन हूँ मैं एक शंक में कैप था लेकिन तुम्हारी नाव से डगरा कर वो शंक तूट गया और अब मैं उस शंक से बाहर आ गया लेकिन तुम हमसे चाहते क्या हो तुम्हारी नाव में सवार ये तीन लोग एक एक करके इस नदी में कोई सामान फेकेंगे अगर मैं उस सामान को ढून लाया तो मैं फेकने वाले को मार दूंगा अगर मैं उस सामान को ढून पाने में नाकाम हुआ तो मैं उसका गुलाम बन जाओंगा मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है चलो मैं शहजादे जैसे दिख रहे इस नौजवान से शुरुआत करता हूँ मैं मुड रहा हूँ तुम जल्दी से कोई चीज नदी में फैको अगर फैकने में देरी की तो मैं तुमें मार दूँगा शट के मताबथ अब मैं नदी में जाकर उस चीज को ढूणूगा जो तुमने नदी में फैकी है मिल गई सुई तुमने या सुई नदी में फैकी दी जाल हूँ शर्ट के मुताबिक अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ वैसे मैं तुम सब को एक साथ मारूंगा अब बारी तुम्हारी है तुम सफेड टोपी वाले नभी में कुछ फेको मैं पलट रहा हूँ शर्ट के मुताबिक मैं फिर से नभी में जा रहा हूँ अगर तुम्हारी फेकी हुई चीज लाने में नाकाम रहा तो तुम्हारा गुलाम हो जाओंगा वरना मरने के लिए तैयार रहना मिल गई चिफ तुमने ये चिफ नदी में फेकी थी मैं इसे ढून लाया हूँ शर्ट के मुताबिक अब तुम्हारी मात में निश्यत है अब बारी तुम्हारी है और तुम्हारे सामने खड़ी है और तुम मुस्करा रहे हो तुम्हारी ये मुस्कराइट अभी खत्म हो जाएगी मैं पलट रहा हूँ, तुम भी जल्दी से नदी में कुछ फेको तुनारा वाक्त खत्म हुआ, अब मैं नदी में जाता हूँ और उसे ठून कर लाता हूँ अरे, नदी में तो कुछ भी नहीं मिल रहा है, पूरी नदी खंगाई डाली, लेकिन नदी में कुछ भी नहीं, लगता है मुझे हार माननी पड़ेगी क्यों, क्या हुआ? मेरे आका, मैं आपसे हार गया आज से मैं आपका गुलाम हुआ, बताओ, मेरे लिए क्या हुप्म है मेरे आका? सबसे पहले तुम ये वादा करो, कि तुम इन दोनों को कोई नुक्सान नहीं पहुचाओगे जो हुप्म मेरे आका, मैं इनकी जिंदगी बख्षता हूँ लेकिन मेरे आका, मुझे ये तो बता दीजिए कि आखिर आपने नदी में क्या फेका था, जिसे मैं ढून नहीं सका तुम अगर जिन हो, तो हम तुम्हारे बाप हैं मैंने नदी में डिस्प्रिन फेकी थी जो पानी में जाते ही घुल गई फिर तुम उसे कैसे ढून पाते बच्चू अब तुम हमारे साथ चलो चलो अब हम तुम्हें दिल्ली लिये चलते हैं दिल्ली में तुम्हार लिये बहुत काम है तुमसे देश हित में काम कराएंगे